Hi everyone, welcome to my channel. My name is Priya Dogra and I'm back again with another video. आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी अपॉर्चुनिटी जो कि tata की तरफ से लॉन्च की गई है। tata ने लॉन्च की है एक ऐसी अपॉर्चुनिटी जिसके अंदर बहुत सारे बेनिफिट्स आप सभी के लिए रखे गए हैं। अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पे ज़रूर से पार्टिसिपेट कीजिएगा। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप cash prize जीत सकते हैं और वो भी कुछ कम नहीं, 2.5 लाख रुपीस का cash prize आपको यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है और इसके साथ साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इंटर्नशिप करने का मौका दिया जा रहा है tata कंपनीज़ के साथ। सो, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। कंप्लीट डिटेल्स आपको वीडियो के अंदर प्रोवाइड करूंगी। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं मेन प्लेटफॉर्म की तरफ। सो, आपको सबसे पहले लेकर जाना चाहूँगी अपनी वेबसाइट के अंदर, जिसके अंदर आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स दी गई है। tata क्रूसिबल की तरफ से जो अपॉर्चुनिटी निकाली गई है, किस तरह की अपॉर्चुनिटी है, क्या स्केड्यूल है, क्या प्राइजेस है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस है, एवरीथिंग इज मेंशन्ड here. सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और एट दी एंड आपके पास यहाँ पे अप्लाई लिंक भी दिया गया है। जैसे आप क्लिक here के इस, जो बटन पे क्लिक करेंगे, इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इनके ऑफिशियल प्लेटफॉर्म के अंदर। सो अपॉर्चुनिटी किस बारे में है पहले वो बात करते हैं। tata क्रूसिबल की तरफ से कैंपस क्विज फॉर स्टूडेंट्स निकाला गया है 2023 के लिए। जैसे कि आप लोग जानते हैं हर साल ये लॉन्च किया जाता है। इस बार आपके क्या डिटेल्स हैं, क्या बेनिफिट्स हैं, क्या प्राइजेस हैं, क्या रूल्स हैं, everything is mentioned in this platform. Campus quiz for students in India for 2023। बात करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर्मेट्स की। सो बेसिकली tata की तरफ से कैंपस क्विज लॉन्च किया गया है जिसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से प्रोसेस चलेगा। किस तरह से ऑनलाइन चलेगा और किस तरह से ऑफलाइन चलेगा वो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। सो, क्या किया गया है, पूरे इंडिया को डिवाइड किया गया है चार जोन में, south, west, north and east. और उस जोन के अंदर आपके डिफरेंट डिफरेंट क्लस्टर्स बनाए गए हैं। सो, जैसे मान लीजिए आपके पास साउथ जोन है तो साउथ जोन के अंदर आपके पास सिक्स क्लस्टर्स रहेंगे जिसमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स आएंगी। फर्स्ट क्लस्टर मान लीजिए आंध्र प्रदेश है जिसमें फुल स्टेट कंसिडर किया जा रहा है। सेकंड क्लस्टर हमारा तेलंगाना से है, जो भी स्टूडेंट तेलंगाना से होंगे वो जोन वन क्लस्टर टू से बिलोंग करेंगे। इसी तरह से कर्नाटका वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो जोन वन क्लस्टर थ्री से बिलोंग करेंगे। सेम वे में वेस्ट पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे भी छः क्लस्टर्स आपको मिल जाएंगे। थर्ड जोन नॉर्थ में जाएंगे तो यहाँ पे भी छः क्लस्टर्स मिल जाएंगे। मान लीजिए आप दिल्ली से हैं और आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप जोन थ्री क्लस्टर नंबर थर्टीन से बिलोंग करेंगे। सो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरे क्लस्टर्स और जोन्स में हमारे पूरे इंडिया को डिवाइड किया गया है। अब कैसे प्रोसेस चलेगा वो देखिए। सो बेसिकली रजिस्ट्रेशंस और प्रीलिम्स जो आपके होने वाले हैं वो आपका टोटली ऑनलाइन प्रोसेस रहेगा। 24 क्लस्टर्स है, दैट मीन्स 24 क्लस्टर्स यहाँ पे फाइनल्स रहेंगे including your wild card round. दो प्रीलिम्स होने वाले हैं, फर्स्ट आपका नॉर्मल रहेगा, उसके बाद मेन जो आएगा वो सेकंड प्रीलिम्स में आएगा। जो इसको क्वालिफाई करेगा वो क्लस्टर फाइनल्स के लिए जाएगा। क्लस्टर फाइनल्स और वाइल्ड कार्ड राउंड आपका जो है वो एक ही बार में होने वाला है। इसके बाद आप, इसके बाद आपके पास चार जोनल फाइनल्स होने वाले हैं। जो चार जोन बने हुए होंगे उनमें से जो क्लस्टर फाइनल्स के विनर होंगे वो यहाँ पे कम्पीट करेंगे और एक वाइल्ड कार्ड राउंड भी होगा जो कि जोनल रनर अप्स के लिए होगा। जो जोन, चारों जोन्स में से विनर रहेगा उसका लिए एक नेशनल फिनाले यहाँ पे रखा गया है। सो बेसिकली क्या कहेगा, यहाँ पे बहुत सारा आप जानते होंगे बहुत सारे राउंड्स रखे गए हैं, थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से समझाई गई है। उसके लिए चलते हैं, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स की बात करते हैं। जो लेवल वन का प्रीलिम है ना हमारे पास, उसमें ऑनलाइन राउंड आपके रहने वाला है। सॉफ्टवेयर बेस्ड राउंड होगा जिसमें आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो इन 24 क्लस्टर्स में से टोटल 1200 लोगों को क्वालिफाई किया जाएगा। ठीक है, आप यहाँ पे ये चीज़ का ध्यान रखिए कि फर्स्ट लेवल पे 1200 लोग क्वालिफाई होने वाले हैं। फिर चलते हैं लेवल टू की तरफ। लेवल टू भी हमारा प्रीलिम रहेगा जिसमें से 1200 लोगों में से टॉप 100 हर क्लस्टर से निकाले जाने वाले हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लेवल वन और लेवल टू के विनर होंगे उनको आगे फर्दर राउंड्स में भेजा जाएगा। लेवल टू में होगा क्या, आपसे 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि 15 मिनट के अंदर आपको सॉल्व करने होंगे। सो यहाँ पे ये बोला गया है the top 12 from each of 12 clusters will progress to the cluster finales. That means कि हर 24 क्लस्टर्स में से 24 क्लस्टर है, चार जोन्स हैं, 24 क्लस्टर्स में से 12 लोगों को आगे फर्दर क्लस्टर फाइनल्स के लिए भेजा जाएगा और वाइल्ड कार्ड राउंड के लिए भेजा जाएगा। सो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो आपके पास आने वाला है वो है क्लस्टर फिनाले। ठीक है, सो फर्स्ट क्लस्टर फिनाले में राउंड है आपका वाइल्ड कार्ड राउंड। अब जो 12 लोग चूज किए गए हैं हर क्लस्टर्स में से उनको आगे वाइल्ड कार्ड राउंड में पार्टिसिपेट करना होगा। जो क्लस्टर वाइल्ड कार्ड राउंड होगा उसमें टू राउंड्स होने वाले हैं, हर राउंड में छः पार्टिसिपेंट पास करेंगे। सो यहाँ पे देख सकते हैं दो वाइल्ड कार्ड राउंड्स होने वाले हैं जिसमें top three top three actual cluster finale के लिए आगे जाएंगे। सो आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे बहुत इजी है। दो प्रीलिम्स होने वाले हैं, फर्स्ट प्रीलिम में 1200 कंटेस्टेंट हो जाएंगे। उसके बाद आपके पास जो भी पास होगा प्रीलिम्स में से वो आगे क्लस्टर फिनालेस के लिए जाएगा। अब क्लस्टर फिनाले हमारा दो पार्ट में डिवाइडेड है, आपका वाइल्ड कार्ड राउंड और एक्चुअल क्लस्टर फिनाले।
सो, जो यहाँ से पास होगा वो जाएगा जोनल फिनालेज के लिए। अब चार जोन्स हैं तो चार जोन्स के फिनालेज होंगे। चार जोन्स के जो फिनाले में जीतेगा वो नेशनल फिनाले के लिए जाएगा और उनको यहाँ पे लास्ट में विनर बना दिया जाएगा। छः फाइनलिस्ट होने वाले हैं जिसमें से चार विनर होंगे जोनल फाइनल्स और दो होंगे वाइल्ड कार्ड फाइनल्स। हर किसी को प्राइज़ रखा गया है यहाँ पे। तो आप देख लीजिए, कंफ्यूज मत होइएगा, कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सो यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स दी गई है। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट रहता है फिर भी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। जोन्स और क्लस्टर्स में कंफ्यूज मत होइएगा, चार जोन्स हैं, पूरे इंडिया को चार जोन में डिवाइड किया गया है और हर जोन के लिए छः छः स्टेट्स अलॉट की गई हैं। आपका जो भी जोन और क्लस्टर बनता है आप उसी के लिए कम्पीट करेंगे। सो ये है कंप्लीट डिटेल्स। बाकी स्केड्यूल की अगर बात करें तो रजिस्ट्रेशन आपकी पाँच जून तक चलने वाली है। प्रीलिम्स ऑनलाइन और नेशनल का अभी कोई भी अपडेट नहीं आई है, बट रजिस्ट्रेशन की आ चुकी है। जून फिफ्थ तक आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बात करते हैं प्राइजेस की, तो टॉप थ्री स्कोरर्स जो कि नेशनल फिनाले में जीतेंगे उन्हें टाटा ग्रुप की तरफ से Free Internship करने का मौका मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइजेस में आपके पास इंटर्नशिप्स मिलेगी टाटा ग्रुप के साथ। इसके अलावा जो विनर रहेगा उसको ढाई लाख रुपए तक का cash prize मिल सकता है। जो क्लस्टर फाइनल के विनर होंगे उनको पैंतीस हज़ार रुपये तक का कैश, cash prize मिल सकता है और जो रनर अप क्लस्टर फाइनल के होंगे उन्हें अठारह हज़ार तक का cash prize मिल सकता है। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छा cash prize यहाँ पे रखा गया है। बाकी अगर बात करें रूल्स एंड रेगुलेशन की, कोई एंट्री फीस नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर पाएंगे। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से आपका ये चलेगा। तो आप देख सकते हैं 2023 के लिए Tata Crucible Campus Quiz अभी लॉन्च कर दिया गया है। फटाफट से जाके अप्लाई कर दीजिए। अब आप पूछेंगे अप्लाई कैसे करना है। इसके अलावा हमारे पास आर्काइव का भी ऑप्शन है। सो आप जितने भी प्रीवियसली इनके Tata Crucible Campus Quizzes हो चुके हैं उनके आप आर्काइव्स देख सकते हैं, किस तरह के पहले के इवेंट्स हो चुके हैं। बाकी अगर बात करें हम अभी अप्लाई कैसे करना है, सो अप्लाई करने के लिए आपको मैं लेके जाना चाहूँगी टाटा क्रूसिबल के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। यहाँ पे मेरे पास नो मोर का ऑप्शन इसलिए आ रहा है बिकॉज मैंने रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था, बट मैं आपको फिर से दिखाऊंगी। आपके पास यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। बाकी अगर आप इस थोड़ा सा इस प्लेटफॉर्म को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसके बारे में और जान सकते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता है। जो विनर रहते हैं कुछ उनको इस तरह से ढाई लाख रुपए तक का cash prize मिलता है। सो ये देख सकते हैं ये कॉर्पोरेट क्विज का है, वो हमारा जो रहेगा that will be for student quiz. So अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई के लिए आप जाएंगे अनस्टॉप के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे, यहाँ पे भी डिटेल्स अवेलेबल है, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको दे दूंगी। यहाँ पे कुछ इस तरह का फॉर्म आपके पास खुलकर आएगा। Email ID, phone number, first name, last name, gender क्या है, इंस्टीट्यूट क्या है, टाइप कौन सी है, कौन सी डिग्री कर रहे हैं, course, course specialization, year of graduation, ये सारी चूज़ करके टर्म्स एंड कंडीशंस दोनों तरह से आप सेव करके आप नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में आपसे क्या पूछा गया है कि आपकी कौन सी जोन है। मान लीजिए मेरी नॉर्थ जोन है, अब आपका कौन सा वाला नॉर्थ जोन में आपका जो है वो पर्टिकुलरली लोकेशन पड़ती है, तो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं कि मेरा नॉर्थ जोन में पर्टिकुलरली कौन सी लोकेशन पड़ सकती है। वो चूज़ करने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट चूज़ करेंगे pin code, address, director HOD name क्या है, एचओडी ईमेल क्या है और कॉन्टैक्ट नंबर क्या है। देन आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें हैं जो कि रिक्वायर्ड रहेंगी। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं सारे ऑप्शनल ऑप्शंस हैं, तो आप इनको स्किप भी कर सकते हैं। सो ये था इनका अप्लाई करने का प्रोसेस। बहुत ही ईजी से आप विद इन टू मिनट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। बाकी अगर कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे रजिस्टर कर चुके हैं, इसी तरह से आपको भी ऑप्शन आ जाएगा कि आपने रजिस्टर कर लिया है, बस आपकी डिटेल्स आपको फर्दर बता दी जाएगी आपकी मेल आईडी पे। सो मेक श्योर कि आप इसमें कंफ्यूज ना हो, कोई भी डाउट रहता है नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें या मेरे साथ मेरे टेलीग्राम पे जुड़ जाए, वहाँ पे मैं आपको वन ऑन वन हेल्प कर सकती हूँ। सो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.